तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूं Samsung galaxy में कैसे आप अपने Samsung galaxy को Safe Mode पे ओपन कर पाएंगे और ये Safe Mode होता क्या है, कैसे इसको इनेबल और डिसेबल करेंगे और एक्चुअल में ये वर्क कैसे करता है, तो आज की वीडियो में बताने वाला हूं दोस्तों। सबसे पहले बता दूं Safe Mode होता क्या है। दोस्तों Safe Mode, Safe Mode पे होता क्या है, जितनी भी आपने थर्ड पार्टी ऐप्स डाउनलोड कर रखी होंगी, थर्ड पार्टी ऐप्स बोले तो लाइक आपने प्ले स्टोर से, गैलेक्सी स्टोर से या कहीं से भी आपने कोई सी भी ऐप को डाउनलोड करके रखा हो या इंस्टॉल कर रखा हो अपने मोबाइल में, तो वो आपकी ऐप सारी काम करना बंद कर देंगी Safe Mode के अंदर। और जो कि कंपनी से ही जो ऐप प्री इंस्टॉल आती हैं सिर्फ वही ऐप आपके मोबाइल में चलेंगी और बाकी सारी ऐप्स बंद हो जाती हैं। तो वो होता है Safe Mode. दोस्तों Safe Mode का फ़ायदा ये होता है कि मान लो अगर आपने कोई ऐप को अभी नई नई इंस्टॉल करा और उसके बाद से आपके मोबाइल में कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं लाइक हैंगिंग की या ऐप्स क्रैश हो रहे हैं या मोबाइल रीस्टार्ट हो रहा है, तो अगर आपको अपने मोबाइल को चेक करना हो कि क्या दिक्कत है, कहीं ऐप में दिक्कत तो नहीं, तो आप अपने मोबाइल को Safe Mode पर ऑन करके देखेंगे। अगर आपका मोबाइल Safe Mode पर वर्क सही कर रहा है तो आपको क्लियर हो जाएगा कि जो मैंने अभी रिसेंटली जो ऐप डाउनलोड करके रखी है उससे ही मेरे मोबाइल में कोई ना कोई हार्म हुआ है। तो वो होता है Safe Mode. तो मैं आगे आपको बताऊंगा कैसे आप उसको इनेबल और डिसेबल करेंगे और आपको दोनों में अंतर भी बताऊंगा स्टार्टिंग में और बाद में भी। और मैं आपको दो स्टेप बताने वाला हूं दोस्तों Safe Mode ऑन इनेबल करने के लिए। दो तरीके से आप अपने Samsung galaxy को Safe Mode पे ऑन कर सकते हैं, दोनों मेथड बताऊंगा आपको और डिसेबल करने के लिए भी बताने वाला हूं दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे दोस्तों। चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny और, और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे अपने मोबाइल में आप Safe Mode को ऑन कर पाएंगे। तो दोस्तों दो तरीके से मैंने आपको बताया Safe Mode ऑन करने का। तो सबसे पहले जो तरीका बता दूं उसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको पावर बटन को जी दबा के रखना है। पावर बटन के जो पावर मेन्यू आएगा यहाँ पर आपको करना क्या है, जो पावर का बटन है पावर ऑफ वाला, आपको उसके प्रेस करके रखना है। जैसे ही आप यहाँ प्रेस करके रखेंगे तो आपको यहाँ एक नरेशन आएगी, to again tap again to restart your phone in safe mode, download app will be temporary disabled to help your troubleshoot your phone. जैसा कि मैंने बताया कि जितनी भी आपकी डाउनलोडिंग ऐप होंगी सब बंद हो जाएंगी और जो कि आपने डाउनलोड नहीं करी हुई है उसे, मतलब जो कि प्री इंस्टॉल्स ऐप हैं वो ही चलने वाली है। इसमें आप अपने टेम्प्रेरी बग्स होंगे, जो भी आपके ट्रबल शूट, मतलब जो आपके बग्स होंगे उनको आप ट्रबल शूट कर सकते हैं Safe Mode में जाने के बाद। ट्रबल शूट बोले तो प्रॉब्लम का सोल्यूशन देख सकते हैं, मतलब कैसे। अब इसको रिस्टार्ट करने के लिए आपको करना क्या है, आपको यहाँ दबा के रखा, ये आ गया, इसके बाद आपने उस पर क्लिक कर दिया। जैसे ही आपने इसको क्लिक कर दिया तो थोड़ा वेट लगेगा, मतलब इसको रिस्टार्ट होने में टाइम दीजिएगा। जैसे ही रिस्टार्ट होगा तो आपको वहाँ पता लग जाएगा कि आपका मोबाइल अब Safe Mode पे ऑन हो चुका है। तो कैसे जितने भी आपके बाहर के जो ऐप्स होंगे डाउनलोडेड वाले like Galaxy store, play store या कहीं से भी आपने जो डाउनलोड करे हुए वो सब आपको यहाँ ग्रे कलर में दिखेंगे, मतलब कि आप उनको यूज़ नहीं कर पाएंगे। आपका डेटा यहाँ पर पूरा दिखेगा, आपका गैलरी का फोटोज़ वीडियो सब आपको दिख जाएंगे, बट ऐप कोई सी भी नहीं दिखेगी। इसका मेन फ़ायदा ये होता है कि अगर मान लीजिए आपने रिसेंटली कोई ऐप डाउनलोड करी, कोई भी हो सकती है, एनी बात, कोई गेम हो सकता है या कोई ऐप हो सकती है, या कुछ भी आपने जो डाउनलोड करा, उसके बाद से आपके मोबाइल में कोई प्रॉब्लम आने लगी, लाइक रिस्टार्टिंग मोबाइल या क्रैशिंग मोबाइल या हैंगिंग ऐप्स, मतलब हैंगिंग हो रहा है आपका मोबाइल, तो आप अपने मोबाइल को यहाँ Safe Mode पे ऑन करके चला के देखो। अगर तब भी वही प्रॉब्लम आ रही है तो आपके मोबाइल के सॉफ्टवेयर में दिक्कत है। अगर उसके बाद वो प्रॉब्लम नहीं आ रही तो समझ लीजिए कि जो आपने ऐप डाउनलोड करी है वो ऐप आपके मोबाइल को हार्म कर रही है, तो आप उसको अनइंस्टॉल तुरंत ही कर लीजिए, तो आपका प्रॉब्लम वहाँ पर सॉल्व हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं दोस्तों ये मोबाइल मेरा हो चुका है स्टार्ट Safe Mode पे। यहाँ नीचे देख रहे होंगे आपको यहाँ लिखा भी हुआ आ रहा है Safe Mode, आपको दिख रहा होगा। अब मैं यहाँ से इसको कर लेता हूँ अनलॉक। तो फाइनली ये रिस्टार्ट हो चुका है। आप Safe Mode पे आप देखेंगे नीचे की तरफ ये मेरे पास खाली कॉल और मैसेज वाली ऐप ही हाईलाइट हो रही है। अगर मैं दूसरी ऐप में क्लिक करूँगा तो यहाँ पर बता देगा downloading app disable in safe mode, आपको यहाँ दिख जाएगी। जितनी भी ऐप्स आपके मोबाइल में इंस्टॉल होंगी वो सब ऐप काम करना बंद कर देंगी। आप देख रहे होंगे ये सब ग्रे टोन में आ रही है, मतलब ये सब बंद है। तो यहाँ पर आपको ऑन आपको उसको चला के देखना है कि आपके मोबाइल में यहाँ पर प्रॉब्लम आ रही है या नहीं आ रही है। यहाँ पर व्हाट्सअप फेसबुक सब बंद हो जाता है आपका। और यहाँ पर जैसे ही आप अपने मोबाइल को Safe Mode पे ऑन करेंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट आपका मोबाइल फ्लाइट मोड पे चले जाता है। आपको दिख रहा होगा, आपको यहाँ से फ्लाइट मोड को ऑफ ऑन ऑफ कर लेना है। तो आप यहाँ पर अपने मोबाइल पे वाईफाई या मोबाइल नेटवर्क कहीं से भी नेट चला सकते हैं, नेट में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, कॉलिंग भी कर सकते हैं, कॉलिंग में भी कोई इशू नहीं आएगा। बट यहाँ पर आपको बस यहाँ पर ये चेक करना है, लाइक अगर आपका वहाँ पर हैंगिंग हो रहा है तो आपको यहाँ पर अपने मोबाइल में कुछ भी चेक करते रहना है या वो फोटोज़ देखते रहना है या कुछ भी अपने मोबाइल में करते रहना है। अगर आपको लगता है कि अब आपका मोबाइल हैंग हो रहा है तो आपको हैंग नहीं हो रहा है, सॉरी, अब आपको लगता है कि आपके मोबाइल में कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है Safe Mode पे चालू करने गया, तो आपको करना क्या होगा, वापस जाना है अपने नॉर्मल मोड पे और उस ऐप को अनइंस्टॉल कर लेना है जो कि आपने रिसेंटली इंस्टॉल किया है। तो ये इसलिए होता है। तो आप देखेंगे ये हो चुका है और आप यहाँ पर इसको ईजिली वर्क कर पा रहे हैं। दोस्तों ये तो हो गया नॉर्मल, आपने यहाँ पर खोल लिया। यहाँ पर आप करना क्या है आपको दोस्तों, ये आपने Safe Mode पे खोल लिया, बट अब इसको आपको Safe Mode को ऑफ कैसे करें, डिसेबल कैसे करें। आप यहाँ पर दो तरीके से डिसेबल कर सकते हैं। कैसे, एक डिसेबल करने का ऑप्शन तो ये है कि आपको सिंपली यहाँ से उसको क्लिक करके रखेंगे और रीस्टार्ट पे क्लिक कर देंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट आपका फ़ोन नॉर्मल मोड पे ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। और एक और शॉर्टकट तरीका है, आप नीचे की तरफ आएंगे, आपको यहाँ पर दिख रहा है Safe Mode is on, आपको दिख रहा होगा, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। जैसे ही उस पर क्लिक करेंगे नीचे आपको एक नरेशन आ जाएगी, turn off safe mode and restart available app again. Simply आपको टर्न ऑफ पे क्लिक कर देना है, तो बाय डिफ़ॉल्ट आपका फ़ोन नॉर्मली स्टार्ट हो जाएगा नॉर्मल मोड पे। अब इसके बाद दोस्तों मैं लास्ट आपको बताने वाला हूँ कैसे आप सेकंड तरीके से अपने मोबाइल को, जिन मोबाइल में मतलब जो पावर ऑफ पे Safe Mode का ऑप्शन नहीं आ रहा, तो उनके लिए मैं आपको सेकंड बताने वाला हूँ। सेकंड जो मेथड है उससे उनका प्रॉब्लम वहाँ पर सॉल्व हो जाएगी। तो अब इसको ऑन होने देते हैं, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों आप ये देखेंगे मेरा मोबाइल ऑन हो चुका है और Safe Mode से हट गया है, नॉर्मल मोड पे यहाँ पर ऑन हो चुका है। जितनी भी ऐप्स मेरे पास मोबाइल में इंस्टॉल्ड है अब मैं उनका यहाँ पर यूज़ कर सकता हूँ। तो आप यहाँ देखेंगे सारे ऐप्स मेरी आ गई हैं और ये मोबाइल चालू हो चुका है। तो अब मैं आपको जो बताने वाला हूँ सेकंड मैटर, सेकंड मैटर के लिए आपको करना क्या होगा दोस्तों, अपने मोबाइल को पहले तो कर लेना है स्विच ऑफ। तो मैं ये थोड़ा चालू हो जाए, तो आप ये देख सकते हैं दोस्तों, ऐप आपको दिख ही रहा होगा, सारी ऐप यहाँ पर हाईलाइट हो गई, मतलब ये चालू हो चुका है सही। अब मैं अपने मोबाइल को यहाँ पर कर लेता हूँ पावर ऑफ, जो सेकंड मैटर के लिए बताने वाला हूँ। तो आपको करना क्या है, यहाँ पर अपने मोबाइल को कर लेना है स्विच ऑफ। स्विच ऑफ करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो मेथड जो करना है उसके लिए आपको करना क्या होगा, मोबाइल प्रॉपर तरीके से पूरा बंद होने देना है। बंद होने के बाद आपको करना क्या है, वॉल्यूम, वॉल्यूम डाउन की प्लस पावर की को आपको दबा के रखना है, दोनों को कंटिन्यूस दबाना है साथ में। आप यहाँ पर दबाएंगे तो आपको यहाँ पर Samsung का लोगो दिखाई देगा, ये देख रहे हैं आपको लोगो दिखाई देगा। अब इसके बाद चाहें तो आप पावर बटन की बटन छोड़ देते हैं, यहाँ पर आपको पावर बटन वाला बटन छोड़ देना है, पावर वाला वॉल्यूम अप की को, वॉल्यूम डाउन की को आपको दबा के रखना है कंटिन्यूस, को छोड़ना नहीं है, पावर वाला बटन आपको छोड़ देना है। अब इसके बाद होगा क्या, थोड़ी देर तक जब तक आपको चलने देना है। अब आपका मोबाइल सीधे यहाँ पर Safe Mode पे ही ओपन होने वाला है। दोस्तों मैं ऐसी वीडियो बनाता रहता हूँ, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। तो आप देख सकते हैं दोस्तों ये मेरा मोबाइल Safe Mode पे ऑन हो चुका है, आपको नीचे दिख भी रहा होगा, अब ये Safe Mode पे ऑन हो चुका है। मैंने आपको जो सेकंड मैटर इसलिए बताया क्योंकि कुछ मोबाइलों पे जो पावर की पे Safe Mode का ऑप्शन आता है वहाँ पर किसी के मोबाइल पे नहीं आता है, तो इसलिए मैंने आपको सेकंड ऑप्शन भी बताया दोस्तों। तो उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो थैंक यू। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी हो तो आप मुझे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, तो आप मुझसे Comment कर सकते हैं या डायरेक्टली मुझे डीएम कर सकते हैं मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पर या मेरे फेसबुक FB के अकाउंट पे, दोनों के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। और मैं आपको इंस्टाग्राम का यहाँ पर यूज़र नेम भी दे रहा हूँ, आप डायरेक्ट चाहें तो सर्च करके मुझे रिक्वेस्ट सेंड करके और डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, मैं डायरेक्टली वहाँ पर रिप्लाई करूँगा। और हो सके दोस्तों आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो थैंक यू।